को बता होंगी कि इस कंचे बहुत इजी बहुत संपर है बस स्टिचिंग आपको आने चाहिए कि पहले हम यह देखेंगे कि हमें क्या-क्या चीज़ें चाहिए होंगी स्टिचिंग मशीन मैचिंग थ्रेड एक कपड़ा कैची सेफटी पिंग सुई और रबर 3 इंच ब्रेड और 17 तो 22 इंचिंग के बिट्विन लेंच रखनी है थोड़े थोड़े डिस्टेंस से ब्रेड को मार्क करें फिर वही मार्ड पॉइंट से एक स्ट्रेड लाइन ड्रॉ करें और अब वही स्ट्रेड लाइन के थूँ आपको कटिंग करने हैं अब को दोनुआ जिस पर सिलाई करने हैं पहले कपड़े को उल्टा करें फिर डबल फोल्ड करके सिंगल स्टिच करें अब को दोनुआ जिस एक स्ट्रेड लाइन ड्रॉ को दोनुआ जिस एक स्ट्रेड लाइन ड्रॉ करें वही प्रॉसस करें को अंदर की तरफ शाइनिंग वारा पोशन रखके फोल्ड करना है और हाफ इंच के डिस्टेंस पर सिलाई करनी है यहां पर आपको डबल स्टिचिंग रहने हैं करतेमेर एंग अब मैं ले रहे हूं सेकंड स्टिच एंड तक उधी करें अब हमें इसे पलटाना है शाइनिंग वाला पोशन बाहर लाना है मैं सेफटी पीं यूज कर रही हूं आप देख सकते हो कि कैसे करना है हुआ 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 है अब हमें रबर के स्ट्रिप इंसर्ट करनी है इसके लिए आपको एट टू नाइन इंचिस का टुकडा लेना है मैं इसके लिए भी सेफटी भी नहीं उसकर रही हूं आप देख सकते हो कैसे करना है अब इसको पूरी स्ट्रिप से पास्त्रू करने है और पास करने के बाद कपड़े को अच्छे सा एक्जिस करें कि पल्टाते वक्त कपड़ा आगे पीछे हो जाता है अगर आप सही नहीं करोगे तो फिनिशिंग अच्छी नहीं आए अब आपको एक नोट बांधनी है एक गांट बांधनी है उसकी बाद एक्स्ट्रा का रबर काट देना थोड़ा सा रहने रहना जैसे वीडियो में दिख रहा है सही से देखे कि कैसे करना है और अब इस गांट को अच्छे से टाइट करके एक साइट के कपड़े के अंदर छिपा देनी है फिर अच्छे से कपड़ा कवर करके हाथ सिलाई करनी है लास्ट वाले स्टिच करसे लेनी आप वीडियो में देख सकते हो अगर यह स्टिच नहीं लोगे तो फिर पूरी स्टिटिंग खुर जाएगी तो प्लीज यह स्टैप फॉलो करें यह बहुत ज़रूरी स्टैप है और यह बन गया हमारा स्क्रंची